हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास टेंथ का चैप्टर सेकंड POLYNOMIAL। उसकी हमने पहली एक्सरसाइज कर दी थी 2.1, 2.2 का भी हमने फर्स्ट क्वेश्चन कर लिया है और उसके नोट्स भी मैंने आपको सेंड किए थे व्हाट्सएप पे। आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड। इसमें क्या पूछा गया है कि check whether the first POLYNOMIAL is a factor of the second POLYNOMIAL by dividing the second POLYNOMIAL by the first POLYNOMIAL. अब इसमें क्या है कि दो POLYNOMIAL लेने हैं, एक फर्स्ट POLYNOMIAL होगा, एक सेकंड POLYNOMIAL होगा। सेकंड POLYNOMIAL को हमने फर्स्ट POLYNOMIAL के साथ क्या करना है, डिवाइड करना है और हमने देखना है कि रिमाइंडर क्या आएगा। अगर हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आता है तो इसका मतलब हमारा क्या है कि जो फर्स्ट POLYNOMIAL जो है वो सेकंड POLYNOMIAL का फैक्टर है, और अगर रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया तो it means जो फर्स्ट POLYNOMIAL है वो सेकंड POLYNOMIAL का फैक्टर नहीं है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड का मैंने सेकंड पार्ट लिया है, फर्स्ट भी किया है सेकंड पार्ट में और फर्स्ट पार्ट में आपको ये पता चल जाएगा कि रिमाइंडर ज़ीरो आएगा या नहीं आएगा। पहले हमने सेकंड पार्ट शुरू किया है। इसमें क्या दिया है देखो बच्चे, फर्स्ट POLYNOMIAL क्या है, x cube minus three x plus one, ये फर्स्ट POLYNOMIAL हो गया। और सेकंड POLYNOMIAL क्या है, फर्स्ट POLYNOMIAL को हमने डिवाइज़र लेना है और सेकंड POLYNOMIAL को हमने डिविडेंड लेना है। तो ये क्या है हमारा x five minus four x cube plus x square plus three x plus one. इस बड़े वाले POLYNOMIAL को हमने सेकंड POLYNOMIAL रखा है और इसको हमने एज ए डिविडेंड यूज़ करना है और जो फर्स्ट POLYNOMIAL है इसको हमने एज ए डिवाइज़र लेना है। अब हमने देखना है कि इसका रिमाइंडर क्या आएगा। अगर इसका रिमाइंडर ज़ीरो आता है तो it means ये जो फर्स्ट वाला है POLYNOMIAL ये इसका फैक्टर है। अब देखिए dividing this second POLYNOMIAL by first POLYNOMIAL we have, हमने डिवाइज़र ले लिया है जो फर्स्ट POLYNOMIAL हमें दिया था और सेकंड POLYNOMIAL जो है वो हमने एज ए डिविडेंड लिया है। और मैंने आपको डिवाइड करने के कुछ रूल्स बताए थे कि डिवाइड कैसे करना है। सबसे पहले हमने देखना है कि जो हमारा फर्स्ट वेरिएबल है उसकी पावर कितनी है। अब फर्स्ट POLYNOMIAL हमारा डिविडेंड जो हमारा यहाँ पे है इसका फर्स्ट POLYNOMIAL क्या है, एक्स रेज पावर फाइव, ठीक है। अब हमने एक्स रेज पावर फाइव ही बनाना है। डिवाइज़र में क्या है, एक्स क्यूब है। अब एक्स क्यूब को किस चीज़ के साथ या किस वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाई होगी कि सो that हमें वो एक्स फाइव मिल जाए। अब हमारे पास ये देखिए मैं आपको रफ में थोड़ा सा समझा देती हूँ।
अगर हमारे पास एक्स क्यूब है, हम इसको एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या बन जाएगा, when in multiplication when bases are same powers are added. तो हमारे पास क्या बन गया, एक्स रेज पावर फाइव। तो हमने क्या करना है, एक्स स्क्वायर के साथ हमने इस पूरे POLYNOMIAL को जो ये डिवाइज़र है इसको मल्टीप्लाई कर देना है। अब क्या बनेगा, x square multiply x cube, तो हमारे पास आ गया एक्स फाइव। दूसरा जो है वो माइनस है, तो एक्स स्क्वायर को इस थ्री एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बन जाएगा, ये तीन ऐसे रहेगा और एक्स इंटू एक्स स्क्वायर क्या बन जाएगा, x cube and bases are same powers are added. यहाँ पे टू है और यहाँ पे एक्स की पावर वन है, तो bases are same powers are added. One plus two is equal to three. तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे ये माइनस ही था, minus three x cube plus one के साथ इस एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लाई होगी तो ये बन जाएगा one into x square is x square. अब हमने और क्या मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे जो हमने साइन लगाने हैं वो हमने अपोजिट लगाने हैं। यहाँ पे प्लस है तो हमने माइनस लगा दिया, यहाँ पे माइनस है यहाँ पे प्लस लगा दिया, और यहाँ पे प्लस था और यहाँ पे माइनस लगा दिया। Plus five, sorry plus x raise power five minus x raise power five, ये कैंसिल हो गया। अब ये है माइनस फोर एक्स क्यूब और ये प्लस का है, चार में से तीन गए तो x cube, one x cube, और माइनस की जो टर्म है वो बड़ी है तो इसके साथ भी माइनस हमारा लग गया। अब यहाँ पे क्या है, एक्स और एक्स स्क्वायर, ये प्लस का एक्स स्क्वायर है, ये माइनस का एक्स स्क्वायर है, ये भी कैंसिल हो गया। अब ये ऊपर वाली टर्म्स जो हैं ये हमारी कहाँ आ जाएंगी, ये नीचे आ गई और ये वाली टर्म भी हमारी नीचे आ गई, और जैसे इनके साथ साइन लगे थे वैसे ही वो साइन हमने यहाँ पे उतार दिए। अब हमें क्या चाहिए, एक्स क्यूब चाहिए। अब एक्स क्यूब चाहिए तो हमें कोई ज़्यादा मेहनत लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास डिवाइज़र में भी पहला क्या है, एक्स क्यूब है, और फिर उसके बाद थ्री एक्स चाहिए वो भी हमारे पास है, और फिर उसके बाद प्लस वन चाहिए वो भी हमारे पास यहाँ पे है। तो हमने क्या करना है, यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई कर दिया माइनस वन के साथ। माइनस वन के साथ नहीं भी करते तो आप यहाँ पे प्लस वन के साथ भी कर सकते हो, कोई ज़रूरी इतनी कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हमें यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे भी माइनस के साथ मल्टीप्लाई करनी है, हम यहाँ पे प्लस के साथ मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। जब हमने यहाँ माइनस के साथ मल्टीप्लाई की तो हमारे पास क्या आ गया, x cube multiply by minus one is minus x cube, क्योंकि हमने यहाँ पे माइनस वन के साथ मल्टीप्लाई की है। अब माइनस इंटू माइनस प्लस, तो यहाँ पे दूसरी टर्म हमारे पास आ गई प्लस थ्री एक्स प्लस, और ये है minus minus one, plus into minus, sorry यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन।
अब अपोजिट साइन, माइनस के अपोजिट प्लस, प्लस के अपोजिट माइनस और माइनस के अपोजिट प्लस। तो ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया और प्लस वन और प्लस वन क्या बन गए, टू। तो हमारा रिमाइंडर क्या आ गया यहाँ पे, टू आ गया। इसका मतलब हमारा रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया है। अगर हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आता तो हमारा जो फर्स्ट POLYNOMIAL वो सेकंड POLYNOMIAL का क्या होना था, फैक्टर होना था। Which means that, इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमारा डिवाइज़र है, जो फर्स्ट POLYNOMIAL है, is not a factor of the second POLYNOMIAL. तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट और मैं ये आपको इसके नोट्स जो हैं वो व्हाट्सएप पे भी सेंड कर दूंगी और वहाँ से आप आसानी से नोट डाउन कर सकते हो अपनी कॉपी। ये क्वेश्चन है हमारी POLYNOMIAL चैप्टर सेकंड है और इसकी सेकंड एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर टू है, जिसमें हमने फैक्टर की बात की है। फैक्टर की बात कैसे हुई है कि हमें दो POLYNOMIAL दिए हैं, उसमें जो फर्स्ट POLYNOMIAL है वो हमें सेकंड POLYNOMIAL का क्या चाहिए, फैक्टर होना चाहिए। अगर है फैक्टर तो वो हमें कैसे पता लगेगा कि जो फर्स्ट POLYNOMIAL है वो सेकंड POLYNOMIAL का फैक्टर है। जब हमारा डिवाइड करके रिमाइंडर ज़ीरो आएगा तो it means जो हमारा फर्स्ट वाला POLYNOMIAL है वो सेकंड POLYNOMIAL का फैक्टर है। अब ये POLYNOMIAL से पहले भी अगर हम, हमने बहुत बार बात की है, फैक्टर फैक्टर हम बहुत बार बोलते हैं, तो इसका क्या मतलब है कि जैसे एग्जांपल लेके बताती हूँ मैं आपको। जैसे फोर है, नंबर फोर है, अब इसका फैक्टर कौन-कौन से नंबर और हो सकते हैं, तो वो हम कैसे पता लगा सकते हैं कि जब हम ये देखेंगे कि जो नंबर फोर है वो और किस-किस नंबर के साथ डिवाइड होता है। एक तो वन के साथ डिवाइड होगा, एक नंबर जो लिया है वो खुद अपने आप के साथ डिवाइड होगा और कोई नंबर होगा जिसके साथ वो डिवाइड होगा। सपोज ये हमने लिया है factor of four, one into four. अगर हम फोर को वन के साथ डिवाइड करते हैं तो वन के मल्टीप्लिकेशन में हम देखेंगे कि फोर आता है नहीं आता, तो one multiply four is equal to four, तो ये फोर जो है वो वन के साथ भी क्या हो जाता है, डिवाइड हो जाता है। फिर टू टू ज़ा फोर, तो अगर हम फोर को टू के साथ डिवाइड करेंगे तो टू मल्टीप्लाई टू कितना आ जाएगा, फोर, तो रिमाइंडर हमारा क्या आ जाएगा, ज़ीरो। वैसे ही four into one is equal to four, अगर हम फोर को फोर के साथ ही डिवाइड करेंगे तो फोर को हम एक के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा रिमाइंडर क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। जब हमारा रिमाइंडर ज़ीरो आ गया तो it means ये जो तीनों नंबर हैं ये फोर के क्या बन गए, फैक्टर बन गए, एक, दो और चार। ऐसे ही पॉलिनॉमियल्स में भी है। POLYNOMIAL में हमने क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट मैंने पहले समझाया है और उसमें रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आया, तो it means जो फर्स्ट वाला POLYNOMIAL है वो सेकंड का फैक्टर नहीं है। अब फर्स्ट पार्ट में हम देखेंगे कि क्या रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आता है या नहीं आता है। तो हमारे पास फर्स्ट पार्ट में दिया है कि जिसमें ज़्यादा टर्म्स हैं वो हमें सेकंड POLYNOMIAL दिया है और जिसमें कम है वो हमारा फर्स्ट POLYNOMIAL है। ये पूरा POLYNOMIAL जो है वो हमारा डिविडेंड बन जाएगा और ये वाला जो फर्स्ट POLYNOMIAL है ये हमारा डिवाइज़र बन जाएगा।
जो डिवाइज़र होता है वो बाहर आएगा और डिविडेंड हमारा यहाँ पे इस पूरी इसमें अंदर आएगा यहाँ पे। तो हमारा क्या बन गया, टी स्क्वायर माइनस थ्री हमारा डिवाइज़र है और ये वाला पूरा हमारा क्या है, सेकंड POLYNOMIAL है और ये हमारा डिविडेंड है। अब हमने देखना है, पहले भी मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट टर्म को देखना है कि उसकी पावर कितनी है और उसके साथ हमारा कोफिशिएंट क्या है। वेरिएबल हमारा यहाँ पे क्या है, टी है, और टी के साथ हमारा कोफिशिएंट क्या है, टू है, और टी की पावर कितनी है, फोर है। अब हमने डिवाइज़र को देखना है कि हमने इस टी स्क्वायर को किस और टर्म के साथ मल्टीप्लाई करनी है किस हमें क्या मिल जाए, टू टी फोर मिल जाए। एक तो हमें टी स्क्वायर को अगर हम टू के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें टू टी स्क्वायर मिल जाएगा, लेकिन हमें फोर तब भी नहीं मिला। इसका मतलब हमें हमें टू तो चाहिए ही है और साथ साथ में हमें टी स्क्वायर भी चाहिए, क्योंकि जब बेसिस सेम होंगे पावर्स are added. यहाँ पे मैंने रफ में किया हुआ है, यहाँ पे ये डिवाइज़र है, तो हमने इस डिवाइज़र को टू टी स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई की, तो टू टी स्क्वायर के साथ जब मल्टीप्लाई की तो ये टी स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई की तो ये बन गया टू और T square into T square, when bases are same powers are added, T four बन गया और तीन को दो के साथ मल्टीप्लाई हो गए तो ये बन गया सिक्स, और साइन यहाँ पे कौन सा लग गया, माइनस का, तो सिक्स टी स्क्वायर। ये सारी टर्म उठा के आपने कहाँ रखनी है, जहाँ जहाँ पे इनकी जगह है। टू टी फोर आ गया। अब हमारे पास सेकंड टर्म क्या थी, सिक्स टी स्क्वायर, और साथ में हमारे लगा था माइनस, तो वो हमने देखना है यहाँ पे टी क्यूब के नीचे तो नहीं आएगा स्क्वायर, तो हमारा कहाँ पे आएगा, जहाँ पे स्क्वायर वाली टर्म है, तो ये है माइनस टू टी स्क्वायर और नीचे हमारे यहाँ पे टर्म आ गई माइनस सिक्स टी स्क्वायर। उसके बाद हमने कहा था कि हमने साइन कौन से लगाने हैं, अपोजिट, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस है, ये कैंसिल हो गया, इसकी जगह क्या आ गया, ये प्लस क्या है, ये माइनस क्या है, तो ये ज़ीरो बन गया। मैंने ज़ीरो नहीं लिखा है लेकिन ये अंडरस्टूड है। अब अब यहाँ पे बचा क्या था, ये वाली टर्म, क्यूब वाली टर्म, और टी के साथ कोफिशिएंट क्या लगा है, तीन। यहाँ पे क्या बन, यहाँ पे ये साइन कौन सा है, प्लस, और ये सारी टर्म हमारी कहाँ पे आ गई, नीचे आ गई, तो ये क्या बन गया, आ, ये तीन है, ये टी और ये क्यूब, ये आ गया। और यहाँ पे सिक्स प्लस का है और ये माइनस टू का है, तो छः में से दो गए चार, तो फोर टी स्क्वायर। और यहाँ पे क्या क्या बचा था, माइनस नाइन्टी और माइनस ट्वेल्व। अब हमने देखना है कि इस डिवाइज़र को किस और नंबर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे कि हमें ये वाली टर्म मिल जाएगी, तीन भी मिल जाएगा और साथ साथ में टी क्यूब भी मिल जाएगा। ठीक है, पावर हमारी यहाँ पे क्या है, डिग्री हमारी यहाँ पे तीन है, तो उसके साथ हमें ये भी फोर टी स्क्वायर भी चाहिए, नाइन टी भी चाहिए और ट्वेल्व भी चाहिए।
तो अगर हम इस टी स्क्वायर को तीन के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें तीन तो मिल जाएगा, फिर उसके बाद टी क्यूब नहीं मिलेगा, तो इसका मतलब हमें इसको एक टी वेरिएबल के साथ भी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो हमने यहाँ पे किसके साथ मल्टीप्लाई की, प्लस थ्री टी के साथ मल्टीप्लाई की। ये मैंने यहाँ रफ में भी किया हुआ है, यहाँ पे टी स्क्वायर और minus three into three T के साथ। तो ये थ्री टी को टी क्यूब स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई हुई तो बन गया थ्री टी क्यूब और minus three into three nine T. तो यहाँ पे प्लस थ्री टी आ गया और यहाँ पे हमने ये सारी जो वैल्यू निकाली हुई है यहाँ पे ये वाली, ये हम कहाँ पे रख देंगे, जहाँ पे इनकी मतलब जगह है। तो यहाँ पे ये आ गया और फोर टी स्क्वायर तो नहीं था और नाइन टी और ये माइनस ट्वेल्व ऐसे ही रह गया और प्लस यहाँ पे साइन प्लस था और यहाँ पे हमने अलग सा इसके अपोजिट साइन लगाया माइनस का, यहाँ माइनस था और यहाँ पे अपोजिट साइन आ गया प्लस का। ये और ये दोनों कैंसिल हो गए क्योंकि एक प्लस का है और एक माइनस का है। पीछे क्या रहा, फोर टी स्क्वायर, ये हमने कहाँ ले आ दिया, नीचे। अब ये भी कैंसिल हो गया, पीछे रह गया माइनस ट्वेल्व। अब किस और वेरिएबल के साथ या कांस्टेंट के साथ मल्टीप्लाई होगी कि हमें मिल जाएगा फोर टी स्क्वायर और ट्वेल्व। लास्ट में हमने मल्टीप्लाई की फोर के साथ, ये मैंने रफ में किया हुआ है, T square minus three into four, तो ये आ गया four into T square is four T square और तीन को चार के साथ मल्टीप्लाई की तो बारह हमारा पूरा का पूरा ही जो हमें POLYNOMIAL चाहिए था वो हमें मिल गया। तो four T T square minus twelve, ये प्लस का है तो यहाँ माइनस आ गया, ये माइनस का है तो ये प्लस का आ गया, ये पूरी टर्म ही हमारी क्या हो गई, बन गई ज़ीरो। तो हमारा रिमाइंडर क्या आ गया, ज़ीरो। इसका क्या मतलब हुआ कि जो हमारा फर्स्ट POLYNOMIAL है टी स्क्वायर माइनस थ्री जो है वो किसका फैक्टर है, सेकंड POLYNOMIAL का। तो इससे हमें ये पता चलता है कि फैक्टर का क्या मतलब है। तो thank you बेटा, इसके मैं नोट्स आपको व्हाट्सएप पे सेंड कर दूँगी। Thank you.